हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। ये जो Notice है कि भाई Rule 42 43 के हिसाब से आईटीसी को रिवर्स करो, ये सही है या गलत, इसकी पूरी जांच पड़ताल इस Notice के अंदर करेंगे। आप लोगों को भी, आप लोगों को भी ये वाले Notices आ रहे होंगे। इस Notices में क्या लिखा हुआ है जरा ध्यान से पढ़ना कि भाई आईटीसी आपको रिवर्स करना है non business transaction and exempt supply. तो भाई साहब जब आप सेक्शन 17(1 और 17(2 को पढ़ते हो तो सेक्शन 17(1 और 17(2 ये कहता है, 17(2 मेनली ये कहता है कि अगर आप एग्जेम्प्ट सप्लाई भी कर रहे हो और अगर आप टैक्सेबल सप्लाई भी कर रहे हो, तो अगर आपका कोई कॉमन आईटीसी है तो वो आपको रिवर्स करना पड़ेगा। अब मुद्दे की बात यह है कि डिपार्टमेंट क्या कर रहा है, डिपार्टमेंट कह रहा है भाई हमें तो कोई मतलब नहीं, आपकी टोटल सेल 3 करोड़ 50 लाख रुपए थी, उसमें से 3 करोड़ 10 लाख रुपए की एग्जेम्प्ट थी, मतलब कि 40 लाख रुपए की टैक्सेबल थी। तो आप क्या करो, आईटीसी को रिवर्स करो। कितने परसेंट आईटीसी को रिवर्स करो? कह रहा है भाई साहब 90% आईटीसी को रिवर्स करो। तो आईटीसी लिया कितना था, 2 लाख रुपए का आईटीसी लिया था और उन्होंने कहा, कह दिया भाई साहब 1,80,000 रुपए के आईटीसी को रिवर्स करो। एक बार को जब मैं इस Notice को देखता हूँ तो मुझे लगता है यार डिपार्टमेंट तो बहुत सही बात कर रहा है, हाँ सही में ये रिवर्स करना चाहिए, क्लाइंट ने रिवर्स क्यों नहीं करा। लेकिन जब मैं अपने क्लाइंट्स की कहानी सुनता हूँ तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि क्लाइंट सही है या डिपार्टमेंट सही है। क्लाइंट्स आया मेरे पास रोते रोते, रोते रोते का मतलब दुखी होते हुए, सचमुच रोते रोते नहीं, उसने कहा साहब ये जो मैंने 3 करोड़ 10 लाख रुपए की एग्जेम्प्ट सप्लाई करी है, इसके लिए मैंने 3 करोड़ की परचेज भी करी थी और मैंने 3 करोड़ की परचेज करके 3 करोड़ 10 लाख रुपए की एग्जेम्प्ट सप्लाई कर दी। बताओ मैंने क्या गुनाह किया? मैंने कहा कुछ भी नहीं किया। मैंने पूछा तेरी टैक्सेबल सप्लाई कितने की है? उसने कहा 40 लाख की। मैंने कहा इसके लिए तूने टैक्सेबल परचेज कितने की करी? उसने कहा साहब मैंने इसके लिए टैक्सेबल परचेज पूरे 38 लाख रुपए की करी थी। और ये जो 2 लाख रुपए का आईटीसी है, ये जो 2 लाख रुपए का आईटीसी है, ये सारा का सारा टैक्सेबल परचेज का है। और टैक्सेबल परचेज करी, 2 लाख का आईटीसी लिया, 40 लाख रुपए की टैक्सेबल सेल कर दी। तो ये कॉमन आईटीसी कैसे हुआ? कॉमन आईटीसी का मतलब, मेरी रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के डिपार्टमेंट से, कॉमन आईटीसी का मतलब वो आईटीसी होता है कि अगर आपने कोई इनपुट गुड्स लिए, इनपुट सर्विस ली और उस इनपुट गुड्स और सर्विसेज को आपने यूज करा किसमें, एग्जेम्प्ट में भी, और किसमें, टैक्सेबल में। अगर आपने कोई गुड्स या सर्विस लेकर उसे दोनों में यूज करा तो उसे कॉमन आईटीसी कहते हैं। लेकिन अगर मैंने कोई इनपुट परचेज करा और उसे एक्सक्लूसिवली यूज करा टैक्सेबल गुड्स में, एक्सक्लूसिवली यूज करा टैक्सेबल गुड्स में, वो कॉमन आईटीसी की डेफिनेशन में नहीं आता। ये वाली बात Rule 42 43 के अंदर क्लियरली मेंशन है। तो मेरा रिक्वेस्ट है डिपार्टमेंट से कि जब भी आप इस तरह के Notice भेजें तो आप ये ना लिखें कि ये कॉमन आईटीसी है। आप ये कह सकते हैं कि भाई आप हमें परचेज की फिगर दो, आप हमें अपनी सेल की फिगर दो और आप बताओ कि कितना आईटीसी कॉमन है। यहाँ पर इस चीज़ को समझना है कि लेट सपोज करो कि भाई हमने किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट की सर्विस ली और उसने हमें 1 लाख रुपए का बिल दिया और उस पर GST 18,000 था और हमारी एग्जेम्प्ट सेल भी है 3 करोड़ 10 लाख और टैक्सेबल है 40 लाख। इस वाले केस में, इस वाले केस में इस 18,000 का 90% रिवर्स होगा, ठीक है ना, 10% ही मिलेगा। लेकिन अगर मैंने, अगर मैंने कोई गुड्स एक्सक्लूसिवली टैक्सेबल के लिए खरीदे हैं तो वो मेरा Rule 42 43 में रिवर्सल नहीं होगा, सेक्शन 17(1 और 17(2 में रिवर्सल नहीं होगा। अब इस वाले Notice में जब इन्होंने डिमांड निकाल कर दे दी, ठीक है ना, कितने रुपए की, 1,80,000 की। अब भाई ये क्लाइंट कहाँ जाएगा, प्रोफेशनल के पास, और प्रोफेशनल ये सारा रिप्लाई बनाने के कम से कम 15,000 रुपए तो लेगा ही। और इस रिप्लाई को बनाने के बाद ऑफिसर क्या कर देगा, ड्रॉप कर देगा प्रोसीडिंग, ठीक है ना। लेकिन इस पूरे प्रोसेस में हुआ क्या, इस पूरे प्रोसेस में हुआ क्या, डिपार्टमेंट का टाइम वेस्ट, क्लाइंट का टाइम वेस्ट, प्रोफेशनल का टाइम वेस्ट, बल्कि उसे पैसे तो चलो मिल गए, ठीक है ना। तो मेरी रिक्वेस्ट ये है कि अगर इस तरह के आपको नोटिस आ रहे हैं और आप अगर इसका रिप्लाई देना चाहते हैं तो आप हमारा कंप्लीट कोर्स GST का ले सकते हैं हमारे ऐप को Download करके। वहां पर हम ये सारी चीज़ें बताते हैं कि इस तरह के Notice का रिप्लाई कैसे करें, ठीक है ना। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि अगर इस तरह का Notice आपको कोई आ जाता है तो डायरेक्ट क्लाइंट पर धाए धाए ना कर दे कि भाई साहब तुम्हें ये आईटीसी रिवर्स करना ही पड़ेगा। पहले क्लाइंट की सुन तो ले, अगर उसकी टैक्सेबल सेल 40 लाख है और टैक्सेबल परचेज 38 लाख है, 36 लाख है, और सारा का सारा ये जो 2 लाख का आईटीसी है ये सिर्फ टैक्सेबल में यूज हुआ है, इसका एग्जेम्प्ट से कोई लिंक नहीं है, तो इस वाले केस में एक रुपया भी रिवर्सल नहीं होगा। इस वाले केस में एक रुपया भी रिवर्सल नहीं होगा। समझ में आई मेरी बात? अब इसके बाद एक चीज और मजे की, इसके बाद होता क्या है, ये कहते हैं कि भाई आपके टेबल 8 ए में इतना आईटीसी आ रहा है, लेकिन आपने जो आईटीसी क्लेम करा है थ्री बी में इतना आईटीसी क्लेम करा है, तो आप इसे रिवर्स करो। अरे भैया मुझे एक चीज़ बताओ, सत्रह अट्ठारह के अंदर, सत्रह अट्ठारह के अंदर जो ये टेबल एट आती है जीएसटीआर नाइन की, क्या वो सही आती है? Answer is no. Table eight पहली बात वो सही है ही नहीं। तो अगर मेरा टेबल एट ए में आईटीसी नहीं आ रहा या मेरा टू ए में आईटीसी नहीं आ रहा, तो आप बार बार उसका Notice क्यों भेज रहे हो? अगर मेरी सेक्शन सोलह की कंडीशन सेटिस्फाई है, मेरे पास सारे एविडेंस है, तो आप मुझे आईटीसी क्यों नहीं दे रहे? आप टेबल एट ए के, आप टेबल एट है जो जीएसटीआर नाइन की है उससे कंपेरिजन क्यों करते हो? वो तो ऑटोमेटिकली ही गलत है। आप अपनी कंपैरिजन शीट को कंपेयर नहीं करते। अरे भाई वहां से चेक कर लो, वहां पर हमारा आईटीसी सही है। आप हमारा टू ए चेक कर लो, वहां से आईटीसी सही है। आप एट ए को कंपेयर करते हो जो कि गलत है। अब मान लो रामलाल ने, मैंने रामलाल से परचेज ही नहीं करा था, रामलाल ने मेरे नाम पर एक बिल डाल दिया, वो मेरे एट ए में आ गया, तो मुझे उसका आईटीसी दे दोगे आप? अरे जब तुम मुझे एट ए के बेसिस पे आईटीसी देते नहीं हो, सिर्फ एट ए के बेसिस पर, टू ए के बेसिस पर जब आईटीसी देते नहीं हो, तो अगर इसमें कोई आईटीसी नहीं आ रहा और मेरी सारी कंडीशन सेटिस्फाई है, तो डिपार्टमेंट आपको मुझे आईटीसी देना चाहिए। इस तरह के Notice डालकर परेशान नहीं करना चाहिए। समझ में आई मेरी बात? अब डिपार्टमेंट की भी अपनी मजबूरी है। डिपार्टमेंट कह रहा साहब हम क्या करें, हमारे को तो डिफरेंस आ रहा है, अब हमें थोड़ी पता है कि ये कॉमन आईटीसी है या नहीं, असेसी आए और हमें बताए। तो भैया यहाँ पर क्या है, इन नोटिस का रिप्लाई आपको देना पड़ेगा। अगर आप इनका रिप्लाई नहीं दोगे डिमांड बन जाएगी अननेसेसरी की। लेकिन हाँ, क्योंकि ये Notice बहुत संख्या में आ रहे हैं तो जरूरी नहीं है इसका रिप्लाई कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट ही दे, कोई एडवोकेट्स ही दे। अगर आप अकाउंटिंग प्रोफेशनल और GST की नॉलेज है, अब तुम्हें Rule 42 43 नहीं पता, अब तुम्हारे को सेक्शन सत्रह एक और दो ही नहीं पता, तो आप इसका रिप्लाई नहीं दे पाओगे। अगर दे पाओगे तो सही नहीं दे पाओगे। तो अगर आपको पूरा कोर्स करना है तो हमारा ऐप अभी Download करो, उसमें Free Course भी है। Free Course को देखो, अगर अच्छा लगता है तो पेड कोर्स को फटाफट से लो। और इस सैटरडे संडे हमारा जो टॉपिक है वो Rule 42 43 ही है। अगर किसी को ज्वाइन करना है तो ऐप को Download करके अभी हमारे कोर्स में ज्वाइन हो। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ मुझे कि इस वाले केस में असेसी ठीक है या डिपार्टमेंट ठीक है, आपका इसमें क्या व्यू है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताना। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.